नमस्कार दोस्तों, तो फाइनली आज यानी कि 11 मार्च को इंडियन सिनेमा के रेबल स्टार Prabhas और beautiful actress Pooja Hegde star much awaited film Radhe Shyam cinema घरों में रिलीज की जा चुकी है। और इस फिल्म को दोस्तों एक धमाकेदार शुरुआत बॉक्स ऑफिस में मिल चुकी है। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म को तेलुगु स्टेट्स में रिकॉर्ड ब्रेकिंग रिस्पांस मिला है, जहां पे दोस्तों इस फिल्म के आज के लगभग सारे शो सोल्ड आउट हो चुके हैं और सभी सिनेमा घरों के बाहर हाउसफुल के बोर्ड लगाए जा चुके हैं। वहीं हिंदी लैंग्वेज में भी दोस्तों उम्मीदें थी कि ये फिल्म काफी अच्छी कमाई करेगी, लेकिन दोस्तों हिंदी में इस फिल्म को कुछ खास रिस्पॉन्स ऑडियंस की तरफ से नहीं मिला है और हिंदी में दोस्तों इस फिल्म के कुछ ही शो सोल्ड आउट हो पाए हैं। लेकिन दोस्तों तेलुगु स्टेट्स में इस फिल्म की दीवानगी एक अलग ही लेवल पर है और तेलुगु स्टेट्स में फिल्म Radhe Shyam को काफी कमाल की ऑक्यूपेंसी मिली हुई है और ज्यादातर सिनेमाघरों के बाहर आज सुबह से ही काफी लंबी चौड़ी लाइनें हमें देखने को मिल रही थी और सभी इंतजार कर रहे थे फिल्म Radhe Shyam के टिकट्स खरीदने का। साथ ही दोस्तों कई जगहों पर तो एडवांस बुकिंग में ही फिल्म Radhe Shyam के टिकट सोल्ड आउट हो चुके थे। वहीं बात की जाए फिल्म Radhe Shyam की, तो ये दोस्तों एक period love story drama film है जिसका कि दोस्तों निर्देशन किया है Radha Krishna Kumar ने। इस फिल्म में हमें Prabhas और Pooja Hegde की जबरदस्त लव केमिस्ट्री देखने को मिल रही है। इस फिल्म को दोस्तों साढ़े तीन सौ से चार सौ करोड़ रुपए के बजट में फिल्माया गया है और ऑडियंस की तरफ से दोस्तों ये फिल्म अब तक की सबसे अलग तरीके की लव स्टोरी बताई जा रही है। इस फिल्म में दोस्तों हमें Prabhas और Pooja Hegde के अलावा भाग्यश्री, जगपति बाबू और कुणाल रॉय कपूर भी नजर आए हैं। इस फिल्म में दोस्तों हमें Prabhas जहां पालमिस्ट विक्रमादित्य के किरदार में नजर आए हैं, तो वहीं Pooja Hegde फिल्म में प्रेरणा नाम का एक किरदार निभाते हुए नजर आ रही हैं। इस फिल्म को दोस्तों आज हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ा भाषा में भारत भर में रिलीज किया जा चुका है, जहां पे दोस्तों ये फिल्म अपने पहले ही दिन एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग ओपनिंग लेने के लिए तैयार है। तो दोस्तों फिल्म Radhe Shyam को लेकर आपका क्या रिएक्शन है? साथ ही दोस्तों आप फिल्म Radhe Shyam देखने सिनेमाघर जाएंगे या नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही फिल्म Radhe Shyam के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस और इस फिल्म से जुड़ी अपडेट्स के लिए बने रहिए चैनल के साथ। कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दिख रहा है बेल आइकन को भी दबा दीजिए।